नमस्कार दोस्तों 17 मार्च का दिन है और 17 मार्च को इस वीडियो पे अभी हम लोग पाँच ऐसे स्टॉक्स को देखेंगे जिस स्टॉक का ट्रैक रिकॉर्ड इतना बेहतरीन है, जैसा कि आप स्क्रीन के पीछे भी आप देख पा रहे हैं, आज भी ये स्टॉक साढ़े तीन परसेंट के आसपास में तेज था दोस्तों। तो इस भारी गिरावट में भी स्टॉक्स तेज है, स्टॉक्स के फंडामेंटल ज़बरदस्त है। मुझे ऐसा लगता है कि हर गिरावट में ऐसे स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो पे जगह देना चाहिए। ऐसा बहुत ही कम होता है स्टॉक मार्केट पे कि इतना बड़ा करेक्शन आता है और इस बीच में आपको इन्वेस्टमेंट करने का मौका मिलता है। जी हाँ, मैं अभी इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं अभी ट्रेडिंग की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा हूँ। स्विंग ट्रेड हो, कोई भी ट्रेड हो, इंटरडे ट्रेड हो, कोई भी ट्रेड हो, मैं ट्रेड की बात ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि कब क्या होगा किसी को पता नहीं। इस मार्केट में सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट वाले लोग ही आ रहे हैं और अपना पोजीशन बना के स्टॉक्स को छोड़ दे रहे हैं। देखिए, सबसे पहला स्टॉक मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ और आज ये कम से कम साढ़े तीन परसेंट अभी तो तेज दिख रहा, लेकिन जब ये मार्केट ओपन था, मार्केट के आ, जब मार्केट चल रहा था, लाइव था, तब ये स्टॉक दो सौ अट्ठासी सॉरी दो हज़ार अट्ठासी रुपये का हाई बनाया था। स्टॉक पे तीन परसेंट की तेज़ी थी और उस समय ये स्टॉक लगभग लगभग साढ़े छः परसेंट की तेज़ी पे खड़ा था। मैं इस स्टॉक को क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये काफ़ी डिफेंसिव स्टॉक है, कंज्यूमर गुड्स की ये कंपनी, लार्ज कैप कंपनी, और इस कंपनी के जब रिटर्न्स मैं आपके सामने रखूँगा तब आपको समझ में आएगा। देखिए, एक साल में इस स्टॉक ने इतने गिरावट के बाद चौदह परसेंट का रिटर्न दे चुका है, ठीक है। गिरावट के बाद, मैं गिरावट के बाद की बात कर रहा हूँ, जी हाँ, तेईस सौ आठ रुपये का हाई था। अगर तेईस सौ आठ रुपये का हाई को कैलकुलेट किया जाए तो आप खुद ही इसे कैलकुलेट कर लीजिए कि इसका रिटर्न लगभग लगभग चौबीस परसेंट का आएगा। तो आप सोच के देख लीजिए, सी ए जी आर चौबीस परसेंट कौन से बैंक में देगा ना कहाँ पे देगा। सोचिए, इतने डिफेंसिव स्टॉक। ये तो मैं एक साल की बात कर रहा हूँ, अभी आने वाले टाइम फ्रेम की आप देख लीजिए एक सौ आठ परसेंट का रिटर्न पाँच सालों में, और एज मैक्सिमम अगर हम लोग देखा जाए तो इस स्टॉक ने लगभग लगभग छः सौ तैंतालीस परसेंट का रिटर्न हम लोगों को निकाल के दिया है। तो दोस्तों, सबसे पहला स्टॉक एच यू एल का है, हिंदुस्तान यूनिलीवर। हर गिरावट में इस स्टॉक को देख सकते हैं, अगर आपका मन होता है तो इस स्टॉक पे पैसा लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक को देखते हैं, कौन सा है वो स्टॉक। देखिए, नेक्स्ट स्टॉक की सबसे पहले मैं रिटर्न्स देख लेता हूँ। सबसे पहले एक साल का रिटर्न्स देखिए, इतनी भारी गिरावट के बाद आप देख रहे हैं इसका हाई कितना था, लगभग पाँच हज़ार का, ठीक है। पाँच हज़ार का हाई बनाने के बाद इस स्टॉक में करेक्शन आया है और इस भारी करेक्शन के बाद भी इस स्टॉक ने पच्चीस परसेंट का रिटर्न दिया है इस साल। आप सोच सकते हैं कि कितनी बेहतरीन कंपनी है। और आगे के टाइम फ्रेम पे देखिए दोस्तों, आपको मज़ा आ जाएगा। देखिए, 800 परसेंट तेज है, पाँच सालों में इसने 800 परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, लगभग आपके पैसे को आठ गुना किया है। कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे पाँच सालों में आपका पैसा आठ गुना हो सकता है? ये स्टॉक मार्केट है।
और अगर मैं मैक्सिमम की बात करूँगा, ये लगभग लगभग 20 सालों का मैं ये रिटर्न प्रोफाइल आपको दिखा रहा हूँ। 20 सालों में इस स्टॉक ने लगभग आप देख लीजिए eighty seven thousand six seventy one percent का रिटर्न। ये है स्टॉक मार्केट। 20 सालों में क्या आप पूरी लाइफ टाइम में इतना रिटर्न्स अपने, आप अपने कैपिटल पे नहीं निकाल पाओगे दोस्तों। ये स्टॉक है बजाज फाइनेंस का, लार्ज कैप स्टॉक है, काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है, काफ़ी नीचे अभी मिल रहा और भी नीचे आ सकता है ये स्टॉक। तीन हज़ार अट्ठाईस सौ तक अगर आता है तो और अच्छा है। उस समय इसे एक्यूमुलेट कीजिए और बैठे रहें इस, इस तरह के स्टॉक्स पे। काफ़ी बेहतरीन रिटर्न का प्रोफाइल और इस रिटर्न पे आ, कोई भी आ, जो दिग्गज इन्वेस्टर्स है वो इन सभी स्टॉक्स पे बाइंग कर रहे हैं हर गिरावट पे। अभी यही इस मार्केट में यही चल रहा। देखिए अभी तक तीसरा स्टॉक मैं आपके सामने रख रहा हूँ। देखिए नेक्स्ट स्टॉक तेरह सौ बाईस रुपये पे चल रहा है। अभी एक साल का अगर मैं रिटर्न आपके सामने रखूं तो सिर्फ दो परसेंट तेज़ है, क्योंकि काफ़ी तेज़ गिरावट हुई है। सत्रह सौ पे ये स्टॉक अपने हाई बनाया था, अभी तेरह सौ रुपये पे ट्रेड करा, इसीलिए एक साल का रिटर्न इसमें बहुत कम दिख रहा है, क्योंकि अभी जो गिरावट हुई इस गिरावट की वजह से। अगर पाँच साल की बात करूं तो एक सौ दस परसेंट और मैक्सिमम की बात करूं तो आप देख लीजिए उन्नीस हज़ार छः सौ परसेंट का रिटर्न इस पर्टिकुलर स्टॉक ने दिया है। और इस स्टॉक का जो प्राइस था 2000 में वो तीन रुपये का भाव पे था और अभी ये 1300 पे मिल रहा, सत्रह अठारह सौ का हाई है। इस स्टॉक का नाम है Kotak Mahindra bank, finance sector का, बैंकिंग सेक्टर का ये स्टॉक लार्ज कैप स्टॉक है, बहुत ही बेहतरीन फंडामेंटल के साथ दोस्तों। तो इस स्टॉक को आप नज़र बना के रखिए और पोर्टफोलियो पे ऐड कीजिए लंबे समय में कैरी करने के लिए। ये किसी तरह का इंट्राडे या फिर शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड, किसी भी तरह की कोई ट्रेडिंग की बात ही नहीं हो रही इस मार्केट में। सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट, जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी पूरा पैसा ना लगाएं दोस्तों। इस मार्केट में कोई भी स्टेबिलिटी नहीं है, कहाँ तक मार्केट गिरेगा किसी को पता नहीं है। लेकिन आप अपने मन को संतावना देने के लिए कि मैंने इस गिरावट पे इतना का इन्वेस्टमेंट किया, अगर आपके पास है दस हज़ार रुपया तो आप सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार रुपया लगाइए और सात हज़ार रुपये को कैश रखिए। अभी मार्केट में और भी गिरावट आ सकती है। ये था तीसरा स्टॉक। चलिए देखते हैं चौथे स्टॉक को। चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक बालकृष्णा इंडस्ट्री है। ठीक है, मैं बालकृष्णा इंडस्ट्री को क्यों दिखा रहा हूँ आपके सामने, ये कंज्यूमर गुड्स की एक कंपनी और मिड कैप कंपनी है। मिड कैप से भी कुछ स्टॉक्स को लेना ही चाहिए। नौ सौ बत्तीस रुपये का ये हाई था इसका और आज का, और अगर लो देखा जाए तो लो 860 का। अगर एक साल का मैं हाई और लो की बात करूं तो बारह सौ संतानवे का हाई बनाया था इस स्टॉक ने। और देखिए इस स्टॉक में जो करेक्शन आया वो काफ़ी डीप करेक्शन आया है, क्योंकि स्टॉक माइनस पे चला गया एक साल के रिटर्न पे, बट पाँच साल का रिटर्न इसका ज़बरदस्त है। और एज मैक्सिमम की बात करूं तो इतने बेहतरीन गिरावट के बाद भी इन्होंने एज मैक्सिमम पे कितना रिटर्न निकाल के दिया आप खुद ही कैलकुलेट कीजिए, seventy six thousand five fifty nine percent का।
तो गिरावट में और अगर गिरावट आती है तो बहुत ही छोटे छोटे अमाउंट में छोटे छोटे क्वांटिटीज़ में इन सभी स्टॉक को ग्रैब कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। मैं चार ही स्टॉक को इस वीडियो पे ऐड करता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा ना हो इसके लिए। और अगर इसी तरह का कुछ स्टॉक्स के प्रोफाइल विथ रिटर्न रिटर्न आपको देखना है और देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट कीजिए। करता हूँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह लेने के बाद इस स्टॉक पे निवेश कीजिएगा, यही मेरी सलाह होगी। अभी मार्केट में स्टेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है तो गिरावट अभी और भी आ सकती है, तो पैसा अपना ज़रूर सेफ रखिएगा दोस्तों, आगे और भी मौके मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.